हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके सामने लाई हूँ मालपुआ की रेसिपी, पर आज मैं बनाऊंगी इसे आटे से। तो चलिए इसे हम एक बाउल में डाल देते हैं। नॉर्मली ये जो मालपुआ है वो मैदे से ही बनते हैं, पर आज मैं आटा और सूजी से बनाऊंगी। आटा मैं एक कप लिया है और सूजी लिया है मैंने आधा कप। सूजी से भी आधा मैंने मिल्क पाउडर लिया है और मिल्क पाउडर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मिल्क पाउडर के बदले में आप खोआ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैंने लिया है सौंफ, इधर दो चम्मच करीब सौंफ और इसी के साथ इलायची मैं एक साथ कूट लूँगी। इसे दरदरा सा कूटना है, बहुत ज़्यादा एकदम फाइन करके हमें मिक्सी में नहीं चलाना है। तो ऐसे कूट लेने से ज़्यादा अच्छा रहता है। तो देखिए मैंने एक साथ इसे कूट लूँगी। इससे मालपुआ का जो फ्लेवर है ना बहुत अच्छा आता है। यही मेन है, सौंफ एकदम डालना ही डालना है। इलायची आप स्किप भी कर सकते हैं आपको अगर नहीं पसंद है। तो चलिए इसमें ऐड कर लेते हैं। अब ऐड करने के बाद ना क्या करूँगी, ये जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स है इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो मिक्स करने के लिए मैंने एक विस्कर लिया है, विस्कर के मदद से अच्छे से मिक्स कर लेना है। आटा से बनाने से क्या होता है ना, मालपुआ बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं। बहुत टाइम लगता है कि आटा से बनेंगे, पर बना के मैंने पहले भी देखा है कि बहुत अच्छा बनता है। पर इसे हम जो घोलेंगे ना वो दूध से घोलेंगे। तो दूध को उबाल के मैंने ठंडा कर लिया था, उसके बाद ही मैंने इसमें दूध डाला है। तो दूध जितना चाहिए मैं उतना ही डालूँगी, उतना मेजर करके मैं दूध नहीं डालती हूँ। मतलब हमें जो घोल बनाना है ना वो बहुत गाढ़ा नहीं होना चाहिए, एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी होना चाहिए। बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाने से मालपुआ मोटा मोटा बन जाएंगे। तो दूध डाल के बहुत ही अच्छे से विस्कर के मदद से हमें फेंटना है कि इसके अंदर कोई भी लम्स ना रहे। तो ध्यान रखिएगा दूध बिल्कुल रूम टेम्परेचर हो, उतना अच्छे से मिक्स नहीं होता है बहुत ज़्यादा गर्म रहने से, थोड़ा सा गर्म रह सकता है। तो देखिए इसका कंसिस्टेंसी आप देखने से समझ सकेंगे कि एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी है। तो ऐसे ही इसका कंसिस्टेंसी रखना है, इससे गाढ़ा ना हो। अगर रखने के बाद थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए तो आप उस समय थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने थोड़ा ज़्यादा ही पतला रखा है, तो बाद में पानी ऐड करने का ज़रूरत नहीं है। तो पंद्रह मिनट के लिए मैंने उसे साइड करके रखा है। तो अब चलते हैं चाशनी बनाने। तो इधर मैंने छोटा सा कटोरी से चीनी मेजर कर ले रही हूँ, मतलब ये कटोरी से दो बार भर भर के चीनी मैं इसमें ऐड किया है। तो देखिए दो कटोरी आप चाहे तो आपका कोई भी बर्तन में चीनी आप नाप सकते हैं, चाहे कप हो या कटोरी हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस जितना चीनी है उतना ही पानी, बस उससे थोड़ा सा ज़्यादा भी आप ऐड कर सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है। चीनी और पानी का क्वांटिटी सेम ही रहेगा। तो थोड़ा सा पानी इसमें ज़्यादा ऐड हो गया तो उसमें कोई बात नहीं, थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है। डालते समय ज़्यादा हड़बड़ी में ये गिर गया। तो चलिए अब इसे चलते हैं गैस के ऊपर चढ़ाने। तो गैस के ऊपर मैंने चढ़ा दिया है, आप फ्लेम को ऑन कर लेती हूँ। तो सबसे पहले चीनी को मेल्ट होने के लिए छोड़ना है, तो फ्लेम को पहले रखना है बिल्कुल हाई। तो थोड़ी ही देर में ये चीनी में उबाल आ जाएगा और चीनी भी धीरे धीरे मेल्ट होने होने लगेंगे। तो देखिए चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। बहुत देर तक इसे नहीं पकाना है, मतलब चाशनी हल्का सा चिपचिपा होना, बस उतने ही। बहुत ज़्यादा मतलब एक तार या दो तार का चाशनी हमें नहीं चाहिए, बिल्कुल चिपचिपी सी लगेगी तब गैस का फ्लेम बंद कर लेना है। तो एकदम परफेक्ट हो चुका है और ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, बस हम इसे पाँच से सात मिनट तक ही पकाए, बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना। तो एकदम परफेक्ट बन के रेडी है। अब गैस का फ्लेम बंद करके साइड करके रख देना है। तो देखिए इधर घोल भी एकदम परफेक्ट सेट हो चुका है। तो अब ये ऑयल मैंने लिया है पैन में और इसे डालना है, बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में नहीं डालना है, एकदम मीडियम हीट रहेगा तभी इसे डालना है, नहीं तो मालपुआ का शेप बिल्कुल बिगड़ जाता है बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल रहने से। तो इसीलिए कम गर्म ऑयल में डालना है। उसके एक मिनट बाद फ्लेम को करना है मीडियम, और मीडियम फ्लेम में आप इसे तल सकते हैं। आप चाहे तो दो तीन एक साथ भी तल सकते हैं, पर मुझे आपको दिखाना था तो मैं इसीलिए एक एक करके ही तल के दिखाऊंगी। तो देखिए धीरे धीरे ये फूल रहे हैं और आटा से बनाने से ना एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट और रसीला बनते हैं, मतलब बहुत अच्छा से चीनी भी एब्जॉर्ब करते हैं। ऐसा नहीं कि आटा में टेस्ट ख़राब लगता है। आप कभी अगर आटा से बनाए हैं तो कोई बात नहीं, अगर नहीं बनाए बनाए हैं ना तो आप पक्का ट्राई कीजिए तो बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए बहुत सुंदर कलर भी आया है। आटे से बनाने से क्या होता है, कलर भी बहुत खूबसूरत आता है। तो तुरंत इसे हम निकाल लेंगे। जैसे ही इसमें कलर आ जाएगा तो इसे निकाल लेना है ऑयल से और तुरंत गर्मा गर्म चाशनी में इसे ऐड कर लेना है। मतलब चाशनी हल्का गर्म है और मालपुआ जो है वो एकदम परफेक्ट गर्म है और इसे रख के मतलब रखने के बाद ही चाशनी में तुरंत निकाल लेना है। बहुत देर तक छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो ये बहुत नरम है, फट भी सकते हैं।
तो इसीलिए तुरंत इसे निकालना है। तो देखिए दूसरा भी मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। और एक फ्राई होने के बाद फ्लेम को मैंने बंद कर दिया था और गैस का फ्लेम बंद करके ही दूसरा मालपुआ ऑयल में डालना है, नहीं तो ऑयल बहुत ज़्यादा हीट होते हैं तो ये बिखर जाता है, अच्छे नहीं बनते हैं, मतलब एक जगह बैठ जाता है, नहीं तो ख़राब हो जाता है। तो इसीलिए गैस का फ्लेम बंद करने के बाद एक मिनट बाद दूसरा बैच आप फ्राई कर सकते हैं। और तुरंत इसे मैंने चाशनी में डाल दिया है। देखिए कितना जल्दी से फटाफट से ये चाशनी एब्जॉर्ब कर ले रहा है, मतलब मालपुआ एकदम परफेक्ट है। और ऐसे अगर मालपुआ तुरंत चाशनी में डालने से अगर चाशनी एब्जॉर्ब कर लेते हैं ना, तो आप समझिएगा कि एकदम परफेक्ट बना है ये। तो तुरंत इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो ऐसे सेम प्रोसेस में मैंने सारे जो मालपुआ है वो बना के रेडी कर लिया है। अब ऊपर से चाशनी को ऐड करना है। देखिए देखने से कितना प्यारा लग रहा है। आप इसके साथ रबड़ी भी बना के सर्व कर सकते हैं, पर मैंने आज रबड़ी नहीं बनाई। रबड़ी नहीं तो आप खीर भी बना सकते हैं। खीर भी अच्छे से बनाने से ना मालपुआ के साथ बहुत अच्छा लगता है। आज मैं ड्राई फ्रूट्स मतलब काजू बादाम और पिस्ता बादाम को एक साथ चॉप्ड करके इसके ऊपर डेकोरेट किया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है, लग ही नहीं रहा है कि ये आटे से बने हैं। तो एकदम परफेक्ट है। तो मैं आपको ये सामने से तोड़ के भी दिखाऊंगी। तोड़ने से ही पता चल जाएगा कि ये कितना रसीला और परफेक्ट हुआ है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे ना दोस्तों तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में।